नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? सभी आप हाफ ईयरली एग्जाम की तैयारी में लगे होंगे, सिलेबस आपका जारी कर दिया गया और आप सोच रहे होंगे कि सर पाठ्यक्रम को कैसे कंप्लीट करके कैसे अपनी तैयारी करें। लेकिन आपने जब सिलेबस को देखा तो आपने नोटिस किया होगा कि वहां पर ऐसा लिखा हुआ था उद्देश्य, है ना, उद्देश्य के आगे लिखा हुआ था ज्ञान, बोध, ज्ञानोपयोग, कौशल, और उसमें परसेंटेज भी लगे होंगे। सब आप लोग सोच में पड़ गए होंगे या फिर देखा ही नहीं होगा कि हमें क्या मतलब है। नीचे क्वेश्चनों का देखते हैं कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न कितने हैं, वो कितना, वो कितना, वो देख लिया और खत्म। लेकिन हमें पता होना चाहिए कि हमारे हाफ ईयरली एग्जाम में कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे और कितने प्रतिशत प्रश्न पूछे जाएंगे, क्या होता है ज्ञान, बोध, ज्ञानोपयोग और कौशल क्या होता है, इन सब की संपूर्ण जानकारी मैं आपको संक्षेप में देने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका हाफ ईयरली का जो एग्जाम है उसमें कहां से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, क्लास नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, चाहे कोई भी क्लास हो, चाहे बोर्ड की क्लास हो, चाहे नॉन बोर्ड की क्लास हो, कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में देने, देने वाला हूं। और अपने सभी साथियों को इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपका पाठ्यक्रम जो है, सिलेबस जो है, जो नॉन बोर्ड के विद्यार्थी उनका सेवेंटी परसेंट सिलेबस है और बोर्ड के विद्यार्थी टेंथ और ट्वेल्थ का उनका हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपके हाफ ईयरली एग्जाम में आने वाला है। उसमें आपने पाठ्यक्रम में देखा होगा एक लिखा होता है उद्देश्य, ऐसे लिखा होता है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव्स, ऐसे उद्देश्य आपने लिखा होगा। वहां पर आपने देखा होगा तो ज्ञान जो है वहां पर लिखा हुआ फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन ज्ञान पर आधारित पूछे जाएंगे, बीस परसेंट क्वेश्चन बोध पर आधारित पूछे जाएंगे, बीस परसेंट प्रश्न जो है ज्ञानोपयोग पर आधारित पूछे जाएंगे और दस परसेंट जो प्रश्न है वो कौशल पर आधारित पूछे जाएंगे। ये सारी चीजें जब बीएड करते हैं, बैचलर ऑफ एजुकेशन जब बीएड करते हैं तब सिखाई जाती है। और मुझे आज भी याद है कि हमारी जो माइक्रो टीचिंग होती थी ना बीएड के अंदर, बड़ी सख्त होती थी। हम बी ऐसे क्लास में पढ़ाते थे और बहुत सारे स्टूडेंट और टीचर्स बैठे रहते थे, हमारी कमियां निकालते थे, क्या क्या किया, क्या क्या, सब एक एक कमियां निकालते थे, है ना। तो मैं वहाँ पर सारी चीज़ें हमें सिखाई जाती थी। वो चीज़ें मैं आपसे साझा कर रहा हूँ कि ज्ञान, बोध, ज्ञानोपयोग और कौशल क्या होता है, और भी कुछ चीज़ें होंगी वो भी आपको समझाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली और खास बात, जो पहला शब्द आप देख रहे हो ज्ञान जो होता है, इस पर हम बात करते हैं। जो ज्ञान जो शब्द है इस पर हम डिस्कशन करते हैं कि ज्ञान जो है वो क्या होता है, इस पर हम बात करते हैं। ज्ञान, नॉलेज, ज्ञान यानी नॉलेज, इसका मतलब क्या होता है? याद करना, पहचान करना ही ज्ञान है। किस चीज को हम याद करेंगे, पहचान करेंगे, उसी को हम क्या बोलते हैं? ज्ञान बोलते हैं। जैसे एक बार हमने सुन लिया है, एक बार देख लिया है, एक बार पढ़ लिया है, परिभाषा याद करना, नियम, सिद्धांत, सूत्र, पाठ आदि याद करना ज्ञान के अंदर आता है, नॉलेज के अंदर आता है। ज्ञान को भी दो प्रकार से हम विभाजन कर सकते हैं। पहला आता है प्रत्यास्मरण और दूसरा आता है प्रत्याभिज्ञान। प्रत्यास्मरण किसको बोलते हैं? ऐसा ज्ञान जो स्मरण पर आधारित हो, यानी याद करने पर आधारित हो, उसको हम प्रत्यास्मरण कहते हैं। जैसे महाराणा प्रताप की माता जी है, उनका नाम क्या था, सीधा आपको याद रखना है, प्रत्यास्मरण करना, याद करना पड़ा हुआ। प्रत्याभिज्ञान ऐसा ज्ञान जो देखने पर आधारित होता है उसको प्रत्याभिज्ञान कहते हैं। देखने पर, जैसे गाय के कितने पैर होते हैं, है ना, देखने पर आधारित होता है, तो ये प्रत्याभिज्ञान तो ज्ञान के अंदर होता है। ये ज्ञान जो है, इस नॉलेज का फिफ्टी परसेंट आपके हाफ ईयरली एग्जाम में पूछा जाएगा। चाहे आपकी नाइन्थ है, टेंथ है, इलेवंथ है, ट्वेल्थ है, फिफ्टी परसेंट इस पर है। कुल मिलाकर के जो आपने पढ़ रखा है, देख रखा है, सीख रखा है, पाठ्य पुस्तक पर आधारित है, वो चीज़ें इसमें पूछी जाएगी, आपकी ज्ञान से संबंधित चीज़ें पूछी जाएगी। बात समझ में आ गई, क्लियर है? ज्ञान का मतलब क्या है यहाँ पर, ये मैंने समझा दिया। दूसरा, अब हम बात करते हैं अब अवबोध, अवेयरनेस, या जिसकी जगह आपके जगह नाम लिखा हुआ है बोध, एक ही बात होती है, ज्ञान या बोध एक ही बात होती है। इसका मतलब क्या होता है? ज्ञान का सर्वश्रेष्ठ रूप समझ ही अवबोध है। पहले हमने ज्ञान लिया, उसके बाद में उसको समझते हैं, है ना। बिना ज्ञान के समझेंगे कैसे? जैसे बार बार सुनना, बार बार देखना, बार बार पढ़ना, विश्लेषण करना, संश्लेषण करना, व्याख्या करना, वर्गीकरण करना, तुलना करना, अंतर करना, संबंध स्थापित करना, इसको बोध कहते हैं। जैसे आपने महाराणा प्रताप को कोई टॉपिक मान लो हिस्ट्री के अंदर पढ़ लिया है, फिर उसमें प्रश्न पूछ लिया कीका किसे कहा जाता था, यानी महाराणा प्रताप के बचपन का नाम कीका था, यानी ज्ञान जो आपने अर्जित किया उसे आप कनेक्ट कर रहे हो, उसको समझ रहे हो, ये अवबोध के अंदर आता है। इसके जो प्रश्न पूछे जाएंगे आपके 20% ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ज्ञान के पूछे जाएंगे 50%, अवबोध के पूछे जाएंगे 20%। अगला आता है ज्ञानोपयोग, यूज ऑफ नॉलेज। जो आपने ज्ञान सीखा है उसका उपयोग आप कैसे करोगे। सीखे गए ज्ञान का नवीन परिस्थिति में उपयोग करना या किसी अन्य परिस्थिति में उपयोग करना क्या कहलाता है, ज्ञानोपयोग कहलाता है। और आपके सिलेबस का, सिलेबस का मतलब क्या है, आपके जो भी सब्जेक्ट है 9 10 11 12 उन सारे सब्जेक्ट में इस तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे। ज्ञान के 50%, अवबोध के 20%, ज्ञानोपयोग के 20% क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे नियोजन करना, निर्णय लेना, भाषण देना, सलाह, परामर्श, सुझाव, है ना, स्वयं के उदाहरण देना, स्वयं के लिए नियम बनाना, समस्या का हल खोजना, ये सारे ज्ञानोपयोग, सीखी हुई चीज़ का हम जो उपयोग करते हैं कि अच्छा ऐसा ऐसे करना है, उसको हम ज्ञानोपयोग कहते हैं। अगला आता है कौशल। बस यहाँ तक कि कौशल आपके 10%, ये आपके सिलेबस में नहीं है, दो चीज़ जानकारी देने के लिए मैंने रखी है। केवल कौशल, स्किल, स्किल पर आधारित जो है 10% प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। किसको बोलते हैं स्किल? क्रियात्मक कार्यों का विकास करना कौशल है। जैसे चार्ट है आपका, चित्र है, मानचित्र, मॉडल बनाना, चित्र में रंग भरना, श्याम पट पर लिखना, कविता का सस्वर वाचन करना, अभिनय करना, प्रदर्शन करना, सहायक सामग्री का प्रयोग करना, प्रयोगशाला में प्रयोग करना, अनुशासन स्थाप-, स्थापित करना, नियंत्रण करना, आदत का निर्माण करना, ये कौशल पर आधारित है। कुछ बनाना करना, जो मतलब आप कुछ, कुछ खुद करके देखते हो उसको कौशल पर आधारित है। इसके 10% ये सिलेबस का पूरा बंटवारा है। अभिरुचि वाला आपके नहीं है और अभिवृत्ति वाला भी आपके नहीं है। तो ये पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है कि पाठ्यक्रम में आपका ज्ञान 50% प्रश्न है, उसका मतलब क्या है, बोध का मतलब क्या है, ज्ञानोपयोग का मतलब क्या है, कौशल का मतलब क्या है, पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी। आप अपनी तैयारी मजबूत करना चाहते हैं और चाहते हैं कि भाई हाफ ईयरली एग्जाम भी मेरा बहुत बढ़िया हो जाए और मेन एग्जाम तो और भी बढ़िया हो, तो उत्कर्ष के Crash Course जो है Rapid Revision है वो लॉन्च हो गए और टिल 30 नवंबर तक ये अर्ली बर्ड्स, अ, जो डिस्काउंट ऑफर चल रहा है थ्योरी प्लस प्रैक्टिस का, क्लास 11 12 का ट्रिपल नाइन के अंदर और सब्जेक्ट वाइज आप लोगे तो टू डबल नाइन के अंदर ये कोर्स है। आप अपने ई मित्र, सी एस सी और आर के सी एल से लेते हो 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी आपको मिलता है। ये मैंने जो जानकारी आपको प्रदान की है हाफ ईयरली एग्जाम में कैसे और कितने प्रश्न आएंगे, ये आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना और अपने सभी साथियों को इस वीडियो को शेयर भी करना। Thank you so much.